हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए जून 2022 की Love Tarot Reading. और पिछले वीक मैंने आप लोगों के लिए पिक अ कार्ड रीडिंग अपलोड करी है। उनकी क्या ट्रू फीलिंग्स हैं, उनकी क्या ट्रू इंटेंशंस हैं आपके लिए, तो जो भी लोग इंटरेस्टेड हैं ज़रूर देखें। और कौन से टॉपिक्स पे आप पिक अ कार्ड रीडिंग्स चाहते हैं वो भी कमेंट सेक्शन पे आप मुझे ज़रूर बताएं। इसी के साथ साथ अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। देखिए आपके लाइक्स, आपके कमेंट्स, आपकी सब्सक्रिप्शन बहुत बहुत मायने रखती है। इनफैक्ट यही एक मोटिवेशन भी होता है नए वीडियो को बनाने के लिए। तो अगर आपको वीडियोस पसंद आते हैं तो प्लीज़ खुल के लाइक करें, खुल के शेयर करें, खुल के कमेंट करें। और देखिए अगर आप डेली Tarot Reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विज़िट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं जून 2022 की Love Tarot Reading.
तो चलिए Taurus, आप लोगों के लिए देखें कि जून 2022 में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी। तो मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे एंड थर्ड सेट में हम देखेंगे कि फाइनली जून मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं Taurus, और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है द एम्प्रेस रिवर्स। और देखिए एम्प्रेस टैरो में कहीं लव, केयर, प्यार, मोहब्बत की बात करती है। इनफैक्ट देखिए ये कार्ड कहीं मदरली लव की बात करता है और हम सब लोग जानते हैं कि मदर का लव बहुत अनकंडीशनल होता है। इस कार्ड में भी जैसे कि आप देख पा रहे हैं हार्ट बना हुआ है और शुक्र प्यार के प्लैनेट के ग्रह का साइन भी बना हुआ है। और देखिए ये कार्ड आप लोगों के लिए रिवर्स है, तो कहीं हो सकता है कि पीछे बहुत एक लव, केयर आपकी तरफ से आपके Partner के लिए रहा हो और कहीं इन द प्रोसेस आपने खुद को इग्नोर किया, कहीं आपने खुद पे इतना अटेंशन नहीं दिया जिसकी वजह से आप परेशान हुए, जिसकी वजह से काफ़ी इश्यूज भी आपने फेस किए। और कहीं जून स्टार्टिंग में आपको ऐसा लग सकता है कि बस अब बहुत हो गया, अब आप और ज़्यादा अपने आप को नहीं इग्नोर करना चाह रहे हैं, अब कहीं आप अपने ऊपर अगेन मैं कहूँगी फोकस करना चाह रहे हैं, सेल्फ लव पे थोड़ा सा एक अटेंशन देना चाह रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि अभी भी इसी तरीके का लव, केयर, प्यार, मोहब्बत आप अपने Partner के लिए महसूस कर रहे हैं, लेकिन कहीं अपने आप को रोक रहे हैं, लेकिन कहीं अपने आप को होल्ड बैक कर रहे हैं। और देखिए डीपर लेवल के लिए हार्ट ऑन लॉकडाउन का भी कार्ड कहता है कि एक फीलिंग्स, एक प्यार, मोहब्बत आपके मन में आपके Partner के लिए है, लेकिन कहीं आप अपने दिल पे ताला लगा के बैठे हुए हैं, यानी कि फिर से मैं कहूँगी कि आप एक्सप्रेस नहीं कर रहे हैं, उनको जाहिर नहीं होने दे रहे हैं। और शायद इसीलिए देखिए यहाँ पे व्हील ऑफ फॉर्चून का कार्ड कहता है कि बहुत एक फ्लक्चुएटिंग सी एनर्जीज हैं। किसी दिन आप बहुत ग्रेट फील करते हैं, किसी दिन आप बहुत लो फील करते हैं, किसी दिन आप एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हैं, किसी दिन आप बिल्कुल ही विड्रॉ कर लेते हैं। और देखिए कुछ लोगों के लिए ये भी हो सकता है कि आप किसी सिचुएशन, किसी चीज़ में से मूव ऑन करना चाह रहे हैं। और देखिए थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफ़र करेगा क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। कुछ के लिए हो सकता है कि आप इस Relationship को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाह रहे हैं और इस तरीके से एक मूवमेंट, एक शिफ्ट चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आप इस Relationship से ही मूव ऑन करना चाह रहे हैं। और देखिए डीपर लेवल के लिप सर्विस का कार्ड कहता है कि जो भी आप अपने Partner को कह रहे हैं, अच्छा या बुरा, आप दिल से उसको मीन नहीं कर रहे हैं, दिल से आप नहीं कह पा रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। लेकिन देखिए इसके बावजूद भी एक लॉयल्टी, एक डेडिकेशन, एक डिवोशन आप अपने Partner के लिए नहीं छोड़ पा रहे हैं। जो भी इस Relationship में हो रहा हो, जो भी आपकी एनर्जीज हों, कहीं आप चाह के भी उनके लिए गलत नहीं सोच पा रहे हैं, उनके लिए गलत नहीं बोल पा रहे हैं। और देखिए यहाँ पे एट ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि या तो आप बहुत ज़्यादा अपने वर्क, प्रोफेशन, करियर पे फोकस करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं, या फिर कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि बहुत ज़्यादा आप अपने आप को काम में डुबा रहे हैं, आप कहीं अपने माइंड को डिविएट करना चाह रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि आपको ऐसे लग रहा है कि बस अब और एफर्ट और मेहनत आप इस Relationship पे नहीं करना चाहते हैं। एंड अब देखते हैं Taurus की आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो देखिए आपके Partner के लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं masculine and dreaming of you. और मैस्कुलिन एनर्जीज कहीं एक्टिव एनर्जीज की बात करती हैं और कुछ ऐसा ही कुछ टाइम से या फिर जून स्टार्टिंग में आपके Partner मन ही मन महसूस कर रहे हैं या फिर ऐसी एनर्जीज में रह रहे हैं जहाँ पे इस Relationship के लिए अगेन एक्शन लेना चाहते हैं, इनिशिएटिव्स लेना चाहते हैं। और ड्रीमिंग ऑफ यू का भी कार्ड कहता है कि कहीं बहुत एक ख्वाब देख रहे हैं, आपके बारे में मन ही मन बहुत सोच रहे हैं। ये ख्वाब सबके लिए डिफर कर सकते हैं क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। कुछ Taurus के Partner के लिए हो सकता है कि आपके साथ फ्यूचर चाहते हैं, उसी से रिलेटेड एक ख्वाब देख रहे हैं। कुछ Taurus के Partner के लिए हो सकता है कि कहीं आपके साथ डेट पे जाना चाहते हैं, वेकेशन पे जाना चाहते हैं, एक Relationship चाहते हैं। तो देखिए जो भी हो आपके लिए इस Relationship के लिए ख्वाब देखते हुए दिख रहे हैं, सोचते हुए दिख रहे हैं। लेकिन देखिए सरफेस लेवल के लिए यहाँ पर नाइट ऑफ पेंटिकल्स Ten of swords and seven of pentacles. In fact तीनों ही कार्ड्स कहते हैं कि वो एक्शन इनिशिएटिव्स कहीं जून मंथ में उस तरीके से नहीं ले रहे हैं जिस तरीके से वो लेना चाहते हैं। और यहाँ पे देखिए स्टैंडर्ड्स एंड बाउंड्रीज का भी कार्ड कहता है कि एक हेल्दी बाउंड्रीज बना के चल रहे हैं, खुल के इस Relationship में नहीं आ रहे हैं, खुल के अपनी फीलिंग्स को नहीं एक्सप्रेस कर रहे हैं। और देखिए इन्हीं एनर्जीज़ के लिए सब Taurus के Partner के लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं, लेकिन यहाँ पर नाइट ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है कि वो बहुत श्योर होना चाहते हैं चीज़ों को लेकर, या फिर जो भी वो चाहते हैं अगेन जब तक कि वो हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं होते हैं या फिर उनको एक हंड्रेड परसेंट श्योरिटी नहीं होती है, एक स्टेबिलिटी सिक्योरिटी वो नहीं महसूस करते हैं, वो चाह के भी आगे नहीं बढ़ना चाहते हैं। और हो सकता है कि कुछ एंडिंग्स बिगनिंग्स या तो उनके पर्सनल फ्रंट में हो रही हैं, या फिर वो इस Relationship में चाह रहे हैं, या फिर वो कोई चीज़ को एंड करके एक नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं। और देखिए जो भी एंडिंग बिगनिंग हो कहीं उनके लिए इतनी कंफर्टेबल रहती हुई नहीं दिख रही है, और कहीं अगेन जो भी हो रहा है वो उसको बहुत ज़्यादा महसूस कर रहे हैं, यानी कि जितना हो रहा है उससे भी ज़्यादा अगेन उसको महसूस करते हुए दिख रहे हैं। कुछ Taurus के Partner के लिए लिटरली एक विक्टिम कॉन्शियसनेस वाली एनर्जीज रह सकती हैं। और यहाँ पे सेवन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड अगेन कहता है कि वो एक पॉज ले रहे हैं, वो बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, बहुत ज़्यादा एक प्लानिंग कर रहे हैं, और कहीं पीछे मुड़ के भी वो बहुत ज़्यादा देखते हुए दिख रहे हैं कि भाई वो जो चाहते थे क्या वो उनको इस Relationship से मिला, और अगर मिला तभी उन्हें आगे बढ़ना चाहिए, नहीं मिला तो उनको क्या एक you know different direction ले लेनी चाहिए, क्या उनको फिर से मैं कहूँगी कि आगे बढ़ते जाना चाहिए। तो इसी के बारे में बहुत ज़्यादा सोचते हुए दिख रहे हैं, शायद कोई डिसीजन लेना चाह रहे हैं, कोई चॉइस करना चाह रहे हैं जो कि उनके लिए इतनी आसान नहीं हो रही है। और अब देखते हैं Taurus की जून मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए जून मंथ के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है इंटीग्रिटी, और ये कार्ड कहता है जो भी आपकी एनर्जीज हो, जो भी आपके Partner की एनर्जीज हो, कहीं एक बेसिक डिवोशन, बेसिक डेडिकेशन आप दोनों ही एक दूसरे के लिए महसूस करते हैं। और शायद इसीलिए देखिए जो भी इश्यूज, जो भी मसले इस Relationship में चल रहे हैं, या मैं कह सकती हूँ प्रॉब्लम्स छोटी मोटी या बड़ी कुछ लोगों के लिए इस Relationship में चल रही हैं, आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक उन पे इतना फोकस नहीं कर रहे हैं। जो चीज़ें अच्छी हैं उन पे फोकस करके, उन पे वर्क करके आगे बढ़ना चाह रहे हैं। और किसी चीज़ के लिए देखिए बहुत इम्पल्सिव भी आप दोनों या आप दोनों में से किस कोई एक होते हुए दिख रहे हैं। और देखिए आप दोनों में से किसी की भी एनर्जीज हो सकती हैं, लेकिन ये इम्पल्सिव वाली एनर्जीज, ये जल्दबाजी वाली एनर्जीज Taurus आपके लिए ज़्यादा रहती हुई दिख रही हैं, क्योंकि आपके लिए यहाँ पे व्हील ऑफ फॉर्चून का कार्ड है। और देखिए सरफेस लेवल के लिए यहाँ पे पेज ऑफ, अ, वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि कहीं एक इमेच्योरिटी भी इस Relationship में आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक की तरफ से रह सकती है। या तो ओवर एक्साइटेड, ओवर एंथुजियास्टिक किसी चीज़ को लेकर हो रहे हैं, या फिर ये एंथुजियाज्म, ये एक्साइटमेंट ही लो रह रही है। और एक्शन इनिशिएटिव्स अगेन मैं कहूँगी आप लोग लेना चाह रहे हैं लेकिन उस तरीके से नहीं ले पा रहे हैं या फिर नहीं ले रहे हैं। और देखिए यहाँ पे love lyrics and two of wands reverse के कार्ड्स कहते हैं कि डीपर लेवल पे अगेन बहुत एक प्यार मोहब्बत आप दोनों के ही मन में एक दूसरे के लिए है और शायद इसीलिए आप दोनों आगे बढ़ना चाह रहे हैं, इस Relationship को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाह रहे हैं, नेक्स्ट स्टेप्स प्लान करना चाह रहे हैं, लेकिन नहीं कर पा रहे हैं। और इसके लिए भी देखिए सब Taurus और उनके Partner के लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं, लेकिन यहाँ पे टू ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है या तो आप उतना कॉन्फिडेंट अपने Partner को लेकर या फिर इस Relationship को लेकर नहीं महसूस कर रहे हैं। और देखिए Taurus ये आपके Partner की भी एनर्जीज हो सकती हैं, यानी कि वो आपको लेकर इतना कॉन्फिडेंट नहीं महसूस कर रहे हैं, या फिर देखिए आप लोगों के व्यूज़ नहीं मैच कर रहे हैं। आप लोगों को ऐसे लग सकता है कि भाई आप दोनों बिल्कुल ही अलग हैं और आगे जाके इतनी कंपैटिबिलिटी नहीं रहेगी या फिर कंपैटिबिलिटी से रिलेटेड इश्यूज रह सकते हैं। तो ये था Taurus आप लोगों के लिए जून 2022 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।